नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर सचिन देव और आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, बहुत सारे कमेंट आते हैं, एक एसिड रिफ्लक्स की मैंने वीडियो बनाई है, उस पर बहुत सारे कमेंट आते हैं कि जी मुझे ये प्रॉब्लम है, मुझे ये प्रॉब्लम है, गैस-तेजाब ज़्यादा बनता है, सीने में जलन सी रहती है, दिक्कत रहती है। तो बहुत सारे इस पर कमेंट आते हैं। लेकिन एक दो बात मुझे जो समझ में नहीं आती वो ये है कि जब दवाई लेते हैं उसके बाद भी अगर कहते हैं कि हमें रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो उसका कारण क्या है, तो क्या हमें समझने की ज़रूरत है, वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। पिछली दो वीडियो मैंने बनाई है एसिड रिफ्लक्स की, आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, बहुत से लोगों को नहीं मिल पाती है। तो जो चैनल होता है मेरे दोस्त, उसमें मैं वीडियो का एक ऑप्शन होता है, एक होता है प्लेलिस्ट का, तो प्लेलिस्ट में जाया कीजिए क्योंकि वीडियो में सारी वीडियो नहीं आ पाती हैं। मेरी काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं, लेकिन अगर आप वीडियो का ऑप्शन चुनेंगे तो ज़्यादा वीडियो नहीं आ पाएंगी। तो प्लेलिस्ट देखिएगा, उसमें एसिड रिफ्लक्स के नाम से एक फोल्डर बना हुआ है, इसमें दो वीडियो पड़ी हैं एसिड रिफ्लक्स की। तो बहुत से लोग उन्हें देखते हैं, बहुत से नहीं देख पाते हैं। लेकिन बात ये होती है कि सभी ये कहते हैं कि जी हम दवाई ले रहे हैं, चाहे हम मेरी यूट्यूब की देख कर देख रहे हैं वीडियो, उसकी दवाई ले रहे हैं, या फिर बाहर किसी स्टोर से ले रहे हैं, किसी डॉक्टर से ले रहे हैं, बट रिजल्ट कहते हैं कि उन्हें रिजल्ट नहीं मिल पा रहा। कारण क्या है? एक से एक महंगी दवाई ले रहे हैं, एक से एक अच्छी दवाई ले रहे हैं। तो मेरे भाई मैं आपको बता दूं कि कमी क्या हो रही है। कमी हो रही है आपके परहेज में। देखिए, कहा जाता है कि prevention is better than cure, यानी कि इलाज से परहेज बेहतर है। अगर आप परहेज करेंगे तो दवाई भी लगेगी, अगर आप परहेज नहीं कर रहे हैं तो चाहे भाई एक गोली पचास रुपए की क्यों ना हो, आपको असर नहीं करेगी। पहले आपको परहेज करना है, उसके बाद आपको जो दवाइयाँ लेनी है उसका आपको जो जो सेवन कर रहे हैं वो काम करेगा। लेकिन भाई अगर आप सोचते हैं कि मैं परहेज मुझे करना नहीं है और दवाइयाँ लेता रहूँगा ठीक हो जाऊँगा, तो कोई डॉक्टर आपको ठीक नहीं कर पाएगा। परहेज क्या होता है? अब मान लीजिए जैसे एसिड रिफ्लक्स की बात कर लेता हूँ, आज ये वीडियो एसिड रिफ्लक्स के ऊपर है, क्या परहेज उसमें करना है। देखिए, आपको सबसे पहले समझना है तहारी खिचड़ी जिसे बोलते हैं, ठीक है, वो आपको नहीं लेनी है। चावल आपको नहीं लेने हैं। चावल और खिचड़ी मैं अलग इसलिए गिनवा रहा हूँ कि एक बार एक पेशेंट आया, मैंने कहा आपको चावल नहीं खाने हैं, दो तीन दिन बाद आया कहा जी आराम नहीं हुआ। मैंने कहा क्यों, चावल खाए थे? नहीं। तो मैंने जब पूछा, देखिए पूछते हैं हम हिस्ट्री के बारे में क्या क्या खाया है, तो उसने बताया मैंने खिचड़ी खाई। मैंने कहा भाई मैंने तो मना किया था। कहा कि जी आपने तो चावल को मना करा था, खिचड़ी को थोड़ी मना किया था। मेरा कहने का उद्देश्य है चावल से बनी हुई चीज़ें, चाहे वो खीर हो, चाहे वो खिचड़ी हो, चाहे वो चावल ही क्यों ना हो, चाहे वो ठंडे हो, चाहे वो उबले हुए हो, चाहे वो कच्चे हो, चाहे चावल के आटे की रोटी हो, चाहे वो नमक मिर्च के चावल हो, चाहे छोंक के आपने चावल इस्तेमाल कर रहे हो, किसी भी तरह के चावल, चाहे बिरयानी हो, किसी तरह के आपको चावल इस्तेमाल नहीं करने हैं। फिर अगला जो परहेज मैं आपको बता दूं वो समझ लीजिए, खट्टी चीज़ों का आपको परहेज नहीं करना है। हम बोलते हैं डॉक्टर लोग आपको खटाई नहीं खानी है, तो बड़े लोग जो बड़े मासूमियत से जो कहते हैं कि जी खटाई, अच्छा वो जो चाट के साथ इस्तेमाल होती है, तो भाई उस चाट वाली खटाई की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। खटाई से मतलब होता है खट्टी चीज़ें, समोसे के साथ चटनी वाली वो खटाई नहीं कह रहा हूँ मैं। खटाई से मतलब खट्टी चीज़ें। अब वो चाहे समोसे की चटनी हो खट्टी, चाहे वो नींबू हो खट्टा, चाहे वो संतरा हो, चाहे वो मौसमी हो, खट्टी चीज़ें आपको नहीं लेनी। दही मट्ठा खट्टा होता है वो आपको नहीं लेना है। आपको अगर मट्ठा लेना भी पड़ जाए तो आपको हींग और जीरे में उसमें छोंक लगा लेना है उस मट्ठे में, वो आप सेवन कर सकते हैं, आपको गैस तेजाब बनता है तो। अदरवाइज सादा आपको मट्ठा ना सादी आपको दही, खट्टापन जिसमें है वो आपको नहीं लेनी है। हल्की सी मीठी आपको अगर दही मिल जाती है, ताज़ी दही मिल जाती है, वो एक बार ही आप ले सकते हैं। रोजाना वो भी आपको नहीं लेनी है, हफ्ते में दो बार या तीन बार आप ले सकते हैं, केवल ताज़ी दही, मीठी दही। फिर जो परहेज में और जो अगली चीज़ें चलती हैं जिनकी तरफ कभी ध्यान ही नहीं जाता मेरे भाई, आपको कहा फास्ट फूड मत खाइएगा एसिड रिफ्लक्स में, ठीक है जी नहीं खाने का। आपको कहा जी जंक फूड ये जो जिस तरह भी है नहीं खाने का, उसने भाई ने अगले बंदे ने घर पर ही बनवा ली ये सारी चीज़ें, मठड़ी बनवा ली, ठीक है जी, चिप्स तल लिए। यार एक चीज़ समझो, परहेज आपको खुद पता लग जाएगा आपको क्या खाना है। आपको तली भुनी चीज़ें नहीं खानी है जब आपको एसिड रिफ्लक्स है। तली भुनी चीज़ों से आपको परहेज रखना है, चाहे वो पकौड़ी हो, चाहे वो समोसे हो, चाहे आप घर पर ही मठड़ी बनवा रहे हो। तो बड़ा ध्यान रखें, बेसन से बनी हुई चीज़ें और मैदा से बनी हुई चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी। मैदा से क्या क्या बन रहा है आपका, बाहर की फास्ट फूड, मोमोज, चाउमीन, इस तरह की चीज़ें आपको मिल रही हैं, तो मैदा की चीज़ें बिल्कुल बंद कर दें। बाहर की तली भुनी चीज़ें बिल्कुल बंद कर दें। बेसन से बनी हुई चीज़ बंद कर दें। बेसन से आप क्या बनाओगे, पकौड़ी, कढ़ी, ये चीज़ें आपको नहीं खानी है। अब आप कहोगे जी इतना सारा परहेज बता दिया तो खाएंगे क्या? भाई खाने के लिए यही चीज़ें बच रही हैं क्या? बहुत से कहते हैं जी आपने परहेज नहीं बताया तो, तो हमने खा लिए पराठे। मैंने कहा भाई पराठे का परहेज करना था, डॉक्टर साहब ने तो बेसन और मैदा की चीज़ बताई थी, पराठे तो अड्डे गए हैं। तो हम जितना समझाने की कोशिश करते हैं, जो पेशेंट हैं, जो मरीज हैं, वो एक साइकोलॉजिकल खेलते हैं हमारे साथ। मेरे भाई आपको मुझे ठीक नहीं करना है, मैं तो ठीक हूँ, मुझे पता है मुझे क्या परहेज करना है, आपको अपने आप को ठीक करना है। तो ज़्यादा आप दिमाग ना लगाएं उसमें आप कि जी हमने ये खा लिया था, हमने वो खा लिया था। और बहुत सी बारी क्या करते हैं ना, जब मेरे पास आता है कोई पेशेंट तो बड़े ऐसे रहेगा कि जी हम कुछ नहीं खाते, क्या खाया था रात? रात तो जी बस लौकी की सब्जी खा ली थी और गैस बन गई। भाई लौकी की सब्जी से गैस बनती है क्या यार? रात तो जी डॉक्टर साहब मूंग की दाल खिचड़ी खाई थी और तोरी खाई थी, पता नहीं कैसे गैस तेजाब बन गई। यार ये चीज़ें ना आप डॉक्टर से आके झूठ बोल सकते हो, आपके मन को पता है कि आपने क्या खाया। प्लीज़ ऐसा ना करें। तोरी लौकी से कभी गैस नहीं बनती भाई। हाँ कुछ खराब ही सब्जी थी तो अदर बात हुई, वो कुछ अलग बात हुई, लेकिन that's other thing. तो मैं उस चीज़ को मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि जी उसमें नहीं हो सकता ये केस, लेकिन मेरे भाई ऐसे झूठ तो नहीं बोलना चाहिए ना। आप आए और कहा कि जी ऐसे हमने कुछ नहीं खाया। बहुत से लोग कहेंगे जी नाश्ते में हमने ब्रेड खाए। अब आप एक चीज़ समझे छोटी सी मेरे भाई, ब्रेड मैदा की बनी हुई होती है, अलग हटाएं उसे, फिर भी चलो मैदा की है क्या है।
जब दस्त लगते हैं किसी मरीज को तो क्या कहता है डॉक्टर, ब्रेड खा लीजिएगा। क्यों? क्योंकि ब्रेड जो है पेट को बांधने का काम करता है। जो टॉयलेट आपकी पतली आ रही है ना, उसे बांधने का काम करेगा। और टॉयलेट अगर बंद के टाइट हो जाएगी तो दस्त नहीं रहेंगे आपके। ये सीधा सीधा प्रोसीजर है। तो जब वो टॉयलेट को बांध देता है, पेट को बांध देता है, और आप उसे रेगुलर सुबह नाश्ते में खा रहे हैं ब्रेड को, कोई तेल लगा के उस पर सेक के खा रहा है, कोई कुछ करके खा रहा है, कोई कुछ करके खा रहा है, तो क्या वो आपके पेट को खराब नहीं करेगा? क्या वो आपको गैस तेजाब नहीं बनाएगा? क्या वो कब्ज नहीं होने देगा आपको? मेरे भाई इन चीज़ों को छोड़ दे। जो जिम वाले खाते हैं ना ब्रेड, वो सादे ब्रेड नहीं खाते हैं, वो ब्राउन ब्रेड खाते हैं। आप ध्यान दीजिएगा, कभी भी वीडियोस पड़ी रहती है जिम वालों की, तो वो कहते हैं ब्राउन ब्रेड आप इस्तेमाल करें, सादे ब्रेड, मैदा वाले ब्रेड वो नहीं कहते हैं। तो समझे मेरे भाई, परहेज छोटी छोटी चीज़ों के समझने हैं। आप नॉर्मल रोटी सब्जी खा सकते हैं, आप दाल से रोटी खाइए, उड़द की दाल नहीं खानी। दाल में आपको उड़द की दाल बिल्कुल नहीं लेनी, ना रात में ना दिन में। मन कर जाए दिन में ले लें, रात में आपको उड़द की दाल नहीं खानी कभी भी, लेकिन कभी कभार एक हफ्ते में एक बार आपने ले लिया। आपको छोले नहीं खाने हैं रात के टाइम खास करके, राजमा नहीं खाना है रात के टाइम खास करके। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें, दिन में आप इन चीज़ों का सेवन कर सकते हैं, वो भी कम मात्रा में। और जिन्हें एसिड रिफ्लक्स की दिक्कत है भाई, उन्हें तो लेने ही नहीं है जब तक वो ठीक नहीं हो जाते हैं। मैंने दवाइयाँ बताई हुई हैं पिछली वीडियो में, दवाइयाँ लीजिए, ठीक हो जाएंगे आप। अगर आप एसिड रिफ्लक्स से परेशान हैं तो आपको परहेज करना है, इन चीज़ों को नहीं खाना है। और जो सामान्य हैं, जिन्हें कोई दिक्कत नहीं है, वो कम मात्रा में लें। रात को कभी भी सूखी सब्जी आपको नहीं लेनी है। सूखी सब्जी आप लेंगे दिक्कत बनेगी आपको। रात को तरीदार सब्जी खानी है मेरे भाई। तरीदार सब्जी चाहे वो लौकी थोड़ी सी रसीली सी बना ले, तोरी बना ले, आलू टमाटर बना ले, दाल बना ले कोई सी, तो उड़द की दाल को छोड़ करके तो ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। चावल आपको रात में इस्तेमाल नहीं करने हैं, बहुत से करते हैं। अच्छा, और एक चीज़ क्या होती है ना भाई, टाइमिंग खाने की समझें। रात को आपने खाना खाया, जिन्हें देर सवेर हो जाती है, जिनका काम इस तरह का है, तो उनके साथ तो मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ मेरे भाई। लेकिन जो लोग घर पर भी हैं और कोई दिक्कत नहीं है, ग्यारह बजे बारह बजे खाते हैं और खाने के बाद तुरंत लेट जाते हैं। भाई खाना कैसे पच जाएगा? चलोगे फिरोगे तभी तो पचेगा। आपने देखा होगा कि दिन के खाने के बाद कभी भी गैस नहीं बनती है, हमेशा रात के खाने के बाद गैस बनती है। कारण क्या है? दिन में आप खाना खा के थोड़ा बहुत या तो कोई ड्यूटी चला जाएगा, कोई खेलने चला जाएगा, घर की जो गृहिणियां होती हैं, स्त्रियां होती हैं, वो घर के कामों को निपटाना शुरू कर देंगी। लेकिन रात में क्या हुआ, आपने खाना खाया और खाते ही आप लेट गए। तो सबसे बड़ी समस्या क्या है, खाना खाकर आपको लेटना नहीं है। अच्छा, फिर दूसरी चीज़ क्या हो जाती है कि खाना खाकर अगर आप देखिए, सुबह में तो आपने काम वर्कआउट किया, ठीक है, जो भी कुछ हुआ, शाम में आपको क्या करना है, जैसे आपने कुछ खाना खाया, आपको जल्द से जल्द खाना खाना है, आठ बजे तक आप अपना खाना फिनिश कर लें। जिन्हें मजबूरी है उनकी बात अलग है। खाना खाने के पंद्रह या बीस मिनट बाद आप टहलें। आपको डेली एक हज़ार कदम चलना है, कदमों को गिने, एक हज़ार कदम टहलें ताकि खाना पच सके। खाने में आपको जो खाते ही पेट में भारीपन ना हो। जिसको भी खाते ही पेट में दुख सा लगता है, पेट में भारीपन सा हो जाता है, गैस ही बनी रहती है, पेट चढ़ा चढ़ा सा रहता है, सांस नली में यहाँ पर जलन सी रहती है, और कुछ अटका सा फील होता है हमेशा, उन लोगों के लिए खास मैं बता रहा हूँ कि खाना खाने के बाद आप एक हज़ार कदम टहलें। अगर आप रोड पर नहीं जा सकते हैं रात में, क्योंकि बहुत सी जगह ऐसा नहीं है कि आपके माहौल ऐसा हो कि आप टहल सके, तो आप अपनी छत पर ही टहल लीजिए। आपको एक हज़ार कदम चलने हैं। खाना खाने के पंद्रह से बीस मिनट बाद आप ज़रूर टहलें मेरे भाई, अगर आपको स्वस्थ रहना है तो। ये सारी चीज़ें अगर आप फोकस करेंगे तो आप ज़रूर ठीक हो जाएंगे। अच्छा, फिर क्या होता है, बहुत सारी देखिए गैस तेजाब की जो समस्या है ना, वो हमारे आचरण के कारण ही होती है। ये सबसे आसान बीमारी है जो आप अपने आप ही ठीक कर सकते हैं। बहुत से क्या होंगे ना, खाना खाते रहेंगे और पानी पीते रहेंगे, या फिर खाना खाते एकदम से पानी पी जाएंगे। बहुत से तो भैया एक एक लोटा एक एक जग भर के रखते हैं अपने साथ और पानी वो सारा का सारा पी जाएंगे, तो खाना कैसे पच जाएगा मेरे भाई। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है, ना तो आपको खाने से पहले पानी पीना है आधा घंटे, और ना ही आपको खाने के साथ पानी पीना है, और ना ही खाना खाने के आधे घंटे बाद तक आपको पानी पीना है। तो इन छोटी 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 इन चीज़ों को अगर आप फॉलो करते हैं मेरे भाई, तो आपको गैस तेजाब की दिक्कत नहीं होगी। और एक चीज़, आजकल एक गोभी सब्जी जो आ रही है ना, वो ठीक नहीं आ रही है। पहले सर्दियों में आती थी, अब गर्मी बरसात सर्दियों कभी भी ले सकते हैं आप उसे, तो उसे आप अवॉइड कर दें। फूल गोभी की मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि ज़्यादातर जो केस मेरे पास आते हैं वो गोभी खा करके आते हैं और कहते हैं कि जी हमें गैस बन गई। कोई गोभी के पराठे खा कर आता है, कोई ए, सादी गोभी की सब्जी बनवा कर आता है, तो वो दिक्कत हो जाती है वहाँ पर खाने में, तो उस चीज़ को अवॉइड करें आप, ठीक है। इससे बहुत बड़ी दिक्कत होती है। पत्ता गोभी आप ले सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। खाना पीना सारा बंद नहीं किया है। आप कहेंगे इस वीडियो में तो भैया सारी चीज़ बंद कर दी, तो आप सोचेंगे मेरे भाई इस वीडियो को अगर देखेंगे ना, मैंने केवल वो चीज़ें बंद की जो आपको भी पता है कि हमें नुकसान दे रही है। ये बात नहीं कि मैं बता रहा हूँ, आपको भी खुद एहसास हो जाता होगा यार मैं ये फास्ट फूड खा रहा हूँ, टिक्की खा रहा हूँ, हाँ ये नुकसान दे सकती है। खुद पता है ना टिक्की से कोई सेहत नहीं बनती। कभी जिम वाले को देखा है कहते हो कि टिक्की खा लो भाई जिम बॉडी बन जाएगी, नहीं, वो कहता है प्रोटीन सोर्स लो, प्रोटीन सोर्स लीजिए आप और नॉर्मल आप खाना लेते रहिए, रोटी सब्जी लेते रहिए। नॉर्मल आप सब्जी जो मैंने गोभी थी वो मैंने बस वो बंद की है, और आप सब्जी ले सकते हैं, बैंगन ले लीजिए, टमाटर ले लीजिए, लौकी ले लीजिए, तोरी ले लीजिए, या जो भी आप सब्जी बनाना चाहें। कभी कभार आप कढ़ी भी खा सकते हैं, लेकिन रेगुलर आप उसका इस्तेमाल ना करें। जो सिर्फ चटपटे पर ही आधारित है उन्हें इस आदत को छोड़ना पड़ेगा अगर वो ठीक होना चाहते हैं तो। तो, तो मेरे भाई मेरा उद्देश्य सिर्फ ये था कि आप ठीक हो जाएं, तंदुरुस्त हो जाएं, स्वस्थ हो जाएं। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप इसे फॉलो करेंगे मेरे भाई तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे, नहीं करेंगे तो रिजल्ट आपको नहीं मिल पाएंगे, दवाई आप लेते रहेंगे, कुछ फायदा नहीं होगा। तो प्लीज़ इसे फॉलो कीजिएगा। अगली वीडियो में जल्दी मुलाकात होगी, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार, धन्यवाद।